तो आज हम कक्षा दसवीं की एनसीईआरटी गणित का अध्याय दो बहुपद की प्रश्नावली दो दशमलव एक पढ़ेंगे। प्रश्नावली आज हम दो दशमलव एक का अध्ययन करेंगे। यहाँ पर आपको एक ही सवाल है और वो सवाल आपको ये कह रहा है, किसी बहुपद px के लिए y बराबर px, यहाँ पर x से मतलब कि आपको x अक्ष को ध्यान में रखना है, y बराबर px का ग्राफ नीचे आकृति में दिया गया है। यहाँ पर आपको छह ग्राफ दिए गए हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, आपको यहाँ पर छह ग्राफ दिए गए हैं। प्रत्येक स्थिति में px के शून्यकों की संख्या ज्ञात कीजिए। आपको इस ग्राफ में भी शून्यकों की संख्या ज्ञात करना है, आपको इस ग्राफ में भी शून्यकों की संख्या ज्ञात करना है, आपको इस ग्राफ में भी शून्य को संख्या, आपको प्रत्येक ग्राफ के लिए शून्यकों की संख्या ज्ञात करना है। इसका पहला ग्राफ देख लीजिए। यहाँ पर आपको जो रेखा दी गई है ना, ये जो रेखा है, ये देखिए, ये आपका एक्स अक्ष होता है। जो आड़ी लाइन होती है उसको हम एक्स अक्ष कहते हैं और जो खड़ी लाइन होती है उसको बाय अक्ष कहा जाता है। आड़ी लाइन को एक्स अक्ष कहा जाता है। यहाँ पर ये जो रेखा है, ये रेखा एक्स अक्ष को कहीं पर भी नहीं काट रही है। कहीं पर काट रही है क्या? नहीं काट रही है। चूंकि यह रेखा एक्स अक्ष को कहीं पर भी नहीं काट रही है, कहीं पर भी नहीं काट रही है मतलब कि एक भी जगह प्रतिच्छेद नहीं कर रही है, तो इसके शून्यकों की संख्या जीरो होगी। इसके शून्य की संख्या जीरो होगी क्योंकि ये रेखा एक्स अक्ष पर कहीं भी प्रतिच्छेद नहीं कर रही, कहीं पर भी क्रॉस नहीं हो रही है, है ना, इसलिए इसके शून्यकों की संख्या जीरो रहेगी। इसका अगले सवाल में देखिए, ये एक्स अक्ष है, ये जो रेखा है, ये जो ग्राफ है, यह ग्राफ एक्स अक्ष को एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करता है। यह ग्राफ एक्स अक्ष को एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करता है, तो इसमें शून्यकों की संख्या सिर्फ और सिर्फ एक होगी क्योंकि सिर्फ एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करता है। इसको आप ऐसा लिखोगे हल करके, इसके शून्यकों की संख्या एक होगी क्योंकि ग्राफ एक्स अक्ष को केवल एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करता है। यहां पर आपका एक अक्ष हो गया। इस सवाल में यहां पर आपका ग्राफ एक्स अक्ष को एक बिंदु, दो बिंदु, तीन बिंदु, तीन बिंदुओं पर प्रतिच्छेद कर रहा है। आपका जो ग्राफ है, ग्राफ आपका ग्राफ एक्स अक्ष को तीन बिंदु, एक दो तीन, तीन बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करता है। अतः इसमें आपके शून्यकों की संख्या तीन होगी क्योंकि तीन बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करता है। आपका यहाँ पर अगला सवाल देख लीजिए, आपका ये एक्स अक्ष हो गया। इस एक्स अक्ष को आपका ग्राफ, एक्स अक्ष को आपका ग्राफ दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करता है। ये हो गया पहला बिंदु और ये हो गया दूसरा बिंदु। एक्स अक्ष को आपका ग्राफ ये जो ग्राफ बना है ग्राफ, ये ग्राफ दो बिंदु, पहला बिंदु और दूसरा बिंदु, एक्स अक्ष को ग्राफ दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करता है, अतः इसमें शून्यकों की संख्या दो होगी। यहाँ पर आपका जो ग्राफ है ये ऐसा भग रहा है, है ना। आपका ग्राफ एक्स अक्ष को कितने बिंदु, एक दो तीन चार, चार बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करता है, अतः शून्यकों की संख्या चार होगी। ये आपका ग्राफ है, ये ग्राफ कितने बिंदु, एक दो तीन चार, एक्स अक्ष को चार बिंदु, एक दो तीन चार, चार बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करता है, अतः इसमें शून्यकों की संख्या चार होगी। यहां पर देख लीजिए, ये आपका एक्स अक्ष हो गया, ये ग्राफ आपका एक्स अक्ष को एक बिंदु, दो बिंदु और तीन बिंदु, तीन बिंदु पर प्रतिच्छेद करता है। ये हो गया आपका एक्स अक्ष, ये हो गया आपका ग्राफ, ये भग रहा है ऐसा, है ना। ये हो गया आपका ग्राफ। आपके जो ग्राफ है, ग्राफ एक्स अक्ष को तीन बिंदु, एक दो और तीन, तीन बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करता है, अतः इसमें शून्य की संख्या तीन होगी। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।